नमस्कार, मैं हूं नरेश वत्स, ब्रॉडकास्ट मंत्रा में आपका स्वागत है। किसी ने कहा है, कौम का गम लेकर दिल का ये आलम हुआ, याद आती नहीं अपनी परेशानी मुझे। जी हाँ, मेरे साथ इस समय विपिन आहुजा हैं जो कि कैट के दिल्ली चैप्टर के अध्यक्ष हैं और आज बैंक्वेट हॉल एसोसिएशन के व्यापारियों की एक बैठक हुई क्योंकि सीलिंग का खतरा एक बार फिर दिल्ली के व्यापारियों पर मंडरा रहा है। उनसे बात करेंगे। विपिन जी, सबसे पहले आज की मीटिंग के बारे में आपसे जानना चाहेंगे।
आज हमारी <clears throat> जो मीटिंग हुई, मैं ये कह सकता हूँ कि ये बहुत कामयाब मीटिंग हुई। इस मीटिंग के अंदर जिस जिसकी जो समस्याएं हैं उसको बहुत गौर से सुनने के बाद, और वो खाली समस्याएं सुनने की नहीं, उसका सॉल्यूशन निकालने के लिए, उसका समाधान निकालने के लिए आज हमने उसका उस तरीके से आ, सारा आ, मीटिंग को उसको इम्प्लीमेंट किया है कि वो उसके जल्द से जल्द सॉल्यूशंस निकलें। क्योंकि आए दिन एक नए नए फरमान आ रहे हैं। आए दिन रात को एक व्यापारी सोता है, चाहे वो एक दुकानदार है या एक बैंकर चलाने वाला है, लेकिन उसे एक रात को एक खौफ, सुबह उठता है तो पता ही नहीं उसकी, ऐसा लगता है कि कहीं दुनिया लुट जाएगी। नए नए फरमान, नए नए, अरे क्या अगर क्या हो रहा है ये यहाँ पे। तो आज हमें ये देखना चाहिए कि अगर आज कितनी आ, हर जगह पे पार्कों में शादियां नहीं हो सकती और बड़े बड़े फार्म हाउस जिनके पंडाल थे वो सील कर दिए गए। आज अगर ये पास में बैंक्वेट्स नहीं होंगे तो लोग अपने बच्चों की शादियां कहाँ करेंगे, फंक्शंस कहाँ करेंगे? और वो सब चीज़ें हो रही हैं जिसका कोई औचित्य नहीं है। ऐसी ऐसी प्रॉब्लम्स, कभी एनजीटी की, कभी डीपीसीसी की, ले लेके अलग अलग एक प्रॉब्लम्स। तो आज हमने उसको उस तरीके का उसका सॉल्यूशन किया है। हमारी confederation of all India Traders ने उसको कि हम इनको इन सम, इनसे मुक्ति दिलाएंगे, उसके हिसाब से आज हमने मीटिंग ली।
मेरा सवाल विपिन जी ये है कि जो बैंक्वेट है वो नेबरहुड में आता है, जैसे कि मास्टर प्लान में भी दर्शाया गया है कि पाँच किलोमीटर की रेडियस में आता है, लेकिन कानूनों की गलत ढंग से व्याख्या की जा रही है और दिल्ली सरकार और एमसीडी भी कम से कम आमने सामने है, जिसमें व्यापारी पिस रहा है।
सर, उसकी वजह है, उसकी वजह है मॉनिटरिंग कमेटी। मॉनिटरिंग कमेटी ने इतना खौफ बना लिया है कि वो खुद सही तरीके से मास्टर प्लान का अध्ययन ही नहीं कर रही। फॉर एग्जाम्पल, अभी अभी आपने देखा होगा कि फिटनेस सेंटर को सील करने का फरमान जारी हो गया कि उसको सील कर दिया जाए। वाह, क्या बात है। क्या कमर्शियल जो रोड्स हैं उस पर नहीं चल सकता, मिक्स लैंड रोड जहां पर ग्राउंड एक्टिविटी, हर चीज एक्टिविटी अलाउड है, नहीं चल सकता। अरे मास्टर प्लान का ध्यान तो करो, वहां पर कोई भी एक्टिविटी चल सकती है, ये कैसे कह दिया कि अदर एक्टिविटी वो मैं नहीं चल सकता। आज हमारी फिटनेस भी उतनी ज़रूरी है। हमारे आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने कहा कि फिटनेस बहुत ज़रूरी है, तो आज उसके लिए कहीं पर भी हो फिटनेस अलाउ होना चाहिए। उसी तरीके से हमारी कन्फेडरेशन के पहल पे आज हमारी यूडीआई मिनिस्ट्री उस बात को सुन रही है, समझ रही है और उसका जल्दी से जल्दी मास्टर प्लान के अंदर उसकी अमेंडमेंट होगी। और आज जो आपने जो प्रश्न किया, बात यह है, पता नहीं उनको क्या आनंद आता है, बस उठो सील कर दो, उठो सील कर दो। अरे यार, आप ये नहीं देख रहे कि उसके घर का उसका होगा क्या, उसके परिवारों का उसका लालन पालन कैसे होगा, उसका उसके बच्चों की फीस कौन देगा, उसके साथ में कितने एम्प्लॉयज जुड़े हुए हैं, उनके साथ उनके परिवार जुड़े हुए हैं, वो कहाँ जाएंगे। एक क्राइम तो संभल नहीं पा रहा, आप उसको इस तरीके से अनएम्प्लॉयमेंट कर रहे हो ताकि और क्राइम बढ़े। तो ये एक सोची समझी कोई तरीके से काम नहीं हो रहा और बहुत खौफ है, बहुत परेशानी है, बहुत मायूसी है।
एक आखिरी सवाल, आपने फिटनेस की बात की, लेकिन जो सुप्रीम कोर्ट मॉनिटरिंग कमेटी के जो सदस्य हैं उनकी फिटनेस पर भी सवाल उठ रहा है। कैट क्या सुप्रीम कोर्ट में इस पक्ष को रखेगा?
पक्की बात है सर, अभी मैं कहना नहीं चाहता, आपको जल्द से मालूम होगा कि बहुत जल्द इसी के ऊपर सुनवाई होगी। सुप्रीम कोर्ट कहता है, वहां के जजेस भी एक रिटायरमेंट की एक उम्र है कि यहां पर एक पैंसठ साल तक के बाद नहीं होना चाहिए, और वो तीन लोग, उनकी उम्र कितनी है? अरे वो उम्र पहुंच चुके हैं अस्सी साल से ऊपर। ये कहां की बात है यार, ये क्या तरीका है? वो किसी के सुनने को तैयार नहीं है। ये कौन सी तानाशाही है ये? तो इस चीज के लिए, और फिर एक एसटीएफ का गठन हो गया। एसटीएफ जब गठन हो गया तो फिर इस चीज की जरूरत क्या है? उनको बस सिर्फ एक ही बात, अगर कोई उनकी बात नहीं माने तो दो मिनट के अंदर उसकी नौकरी गई, वो सस्पेंड हो गए। तो खौफ क्या है, वो बेचारे जितने भी एमसीडी के अंदर भी डीसी तक के लोग हैं, कमिश्नर तक के लोग हैं, वो समझने के भी बावजूद डर के मारे कुछ बोलते ही नहीं है। This is the position.
चलिए, ये थे विपिन आहुजा जो कह रहे थे कि इस समय दिल्ली के व्यापारियों को सीलिंग का खौफ है और लेकिन मॉनिटरिंग कमेटी के सदस्यों को अपनी उम्र का खौफ नहीं है। इसी को लेकर अब वो सुप्रीम कोर्ट में दस्तक देंगे। तो आप बने रहें ब्रॉडकास्ट मंत्रा के साथ।